दोस्तों all India Anganwadi news channel से जुड़ने के लिए आपको नीचे दी गई रेड कलर की सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद नोटिफिकेशन बेल बन करके आएगी, उस पर आपको क्लिक करना है। फिर उसके बाद तीन ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर आएंगे। सबसे ऊपर का ऑप्शन जो ऑल है उस पर आपको दबा ले। तो all India anganwadi news channel की आज सुबह की तीस बड़ी खबरों में आप सब भाई बहनों का स्वागत है। वीडियो को फटाफट लाइक करिए, चैनल को अपने सब्सक्राइब करके बेल भी दबा लीजिए। जो भी भाई बहन अभी तक चैनल पर नहीं जुड़े थे, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो आप सब जरूर जुड़ जाइए। आगे बढ़ते हैं खबर की तरफ। सीधे आपको हम बता दें, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण यह सूचना है और आंगनबाड़ी बहनों आपसे इस प्रारूप पर जानकारी मांगी जा रही है। काफी जनपदों में यह जानकारी मांगी भी जा चुकी है और काफी जनपद में यह काम अभी आज भी चल रहा है और कल भी चला था और आगे कुछ जनपद ऐसे भी होंगे जहां पर आगे आप लोगों को यही देखने को मिल जाएगा। तो अभी आप लोग तैयार हो जाइए, जानकारी की तरफ हम बढ़ते हैं। आपको बता दें प्रारूप में कालम कौन कौन से हैं, पहले कालम के बारे में जान लीजिए, फिर हम आपको बता देंगे कि आप अपने फोन में IEMI जो नंबर है उसको कैसे निकालेंगे, इसके बारे में जो जानकारी विभाग मांग रहा है। तो सबसे पहले देखिए, क्रम संख्या का एक कालम आपको बनाना होगा, उसमें दो जो है कालम बनते हैं, पहला वाला और दूसरा वाला। तो क्रम संख्या में यानी दो का, दो पॉइंट बनेंगे, पहला पॉइंट और दूसरा पॉइंट। अब यहां पर देखिए, आंगनबाड़ी केंद्र का नाम का एक कालम बनेगा आपका, तो आंगनबाड़ी केंद्र का एक नाम का जो है दूसरा कालम बनेगा। तीसरा जो कालम बनेगा वो बनेगा आपका आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के नाम का, ये आप देख सकते हो। और चौथा जो कालम है वो मोबाइल नंबर का है, यानी आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के पास कौन सा मोबाइल नंबर है, तो अपना मोबाइल नंबर आप डालना, जो भी सिम आप चला रही हो, तो जो आपकी एक्टिव सिम है, यानी जिस पर आप विभाग का सारा काम अभी प्रेजेंट टाइम में कर रही हो, जो आपकी कॉम के एलटीएस में भी आपने अपडेट की होगी या विभाग में जब भी मांगी जाती है तो वहां पर जाती है, यानी कहने का मतलब है एक्टिव सिम हो जिस पर आप सारा काम करो, आपकी जो मेन सिम है जिससे आपकी सारी क्रियाएं जो है बाल विकास की हो रही है। अब आगे चलते हैं, आपको बता दें पांचवा जो आपका कालम बनेगा प्रारूप में वो है अपने सिम का नंबर जो आपके मोबाइल में पीछे पड़ा हो, तो ये उनका कहना है, ये एक कालम बनेगा। अब हम आपको बता दें, मोबाइल में पीछे आपको नहीं मिलेगा। मोबाइल में जब आप पीछे खोलोगी, जब आप सिम निकाल लोगी बहनों, वही सिम जो आपकी सिम है, तो आप उस सिम को जब निकालोगी तो सिम के पीछे जो है 18 से 20 अंकों का एक जो है यहां पर नंबर जैसा लिखा होगा, 18 से 20 अंकों का। आप उस नंबर को जो है नोट कर लेना, ये आपका पांचवें कालम में जो है जाएगा, मांग रहा है। अब छठा जो कालम है बहनों वो देख लीजिए, इसमें लिखा है जो आंगनबाड़ी के मोबाइल रहता हो उसका IEMI नंबर। तो आपके पास जो मोबाइल नंबर है उसका IEMI नंबर आप कैसे निकालेंगे। सबसे जरूरी है आप लोगों को ध्यान रखना कि आपके फोन में एक ही सिम होनी चाहिए, वो जो आपकी मेन सिम है। बाकी की यदि सिम है तो उसको हटा देना, उसके बाद अपना IEMI नंबर निकालना, और निकालना कैसे है वो भी हम आपको बता देंगे। साथ में आप देख लीजिए, पहले ये जो सातवां कॉलम है वो आपका बनता है एएनएम का नाम, जो आपकी एएनएम होंगी उनका नाम बनेगा। और जो आठवां कॉलम है उसमें है एएनएम का मोबाइल नंबर। ये जानकारी जो है निदेशालय मांगी जा रही है और इस पर ऊपर लिखा भी है, कृपया उक्त बिंदुओं पर सूचना तत्काल देना सुनिश्चित करें। काफी जनपदों में बहनों ने यह काम कर लिया। दो दिन पहले मैंने आप लोगों को जल्दी जल्दी में इसके बारे में जानकारी दी थी, लेकिन अभी समस्या मैं देख रहा हूं काफी बहनों को आ रही है IEMI नंबर निकालने में, तो यहां पर मैंने सोचा इसका स्टार्टिंग में एक बढ़िया वीडियो बना दें ताकि और भी जनपदों में जो बहनें हैं उनको मदद मिल जाए। अब हम आपको कुछ आवश्यक बिंदु बताते हैं, उनके बारे में देख लीजिए। और IEMI नंबर निकालने के लिए आपका जो कोड है वो है स्टार हैज जीरो छह हैज, इससे आप अपना फोन का IEMI नंबर निकाल सकते हो। लेकिन फिर भी चेतावनी है, सबसे पहले आप ध्यान देना, आपके फोन में यदि दो दो सिम पड़ी होंगी, एक बेकार की सिम होगी, यानी कहने का मतलब है वो नंबर जो आपका नहीं है, विभाग का नंबर नहीं है, वो उसको हटा दीजिए। अपने फोन में सिर्फ एक ही सिम रखना, उसके बाद ही अपना IEMI नंबर वगैरह चेक करना यानी निकालना। तो आपका जो है दो नंबर जैसे आएंगे, उन दोनों नंबरों को आपको नोट कर लेना है। और उन दोनों नंबरों को नोट करने के लिए ही आपके जो यहां पर जो आपने क्रम संख्या का कालम बनाया था ना, उस क्रम संख्या में दो जो है कालम बने, एक ये लाइन गई है और दूसरा मैं ब्लू कलर से कर रहा हूं, एक ये लाइन गई, यानी दो लाइन ये जा रही है। अब देखिए ये दो लाइन क्यों है, क्योंकि यहां पर आप जब अपने फोन में IEMI नंबर बहनों निकालोगी, जो कि छठे कालम में आपके लिए मांगा जा रहा है, तो उसमें आप लोगों को ध्यान देना होगा कि ये दो आपको वहां पर IEMI नंबर वगैरह टाइप के मिलेंगे, तो उनको दोनों को भरने के लिए आपको दो क्रम संख्या की जरूरत पड़ेगी। तो एक ऊपर वाले में भरना, एक नीचे वाले में भरना। तो यही आपको हम समझा रहे थे, एक ऊपर वाले में एक नीचे वाले में भर देना। दो IEMI नंबर टाइप के दिखेंगे, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, दोनों नोट करके जो है ऐसे देने हैं, इसीलिए यहां पर दो कॉलम टाइप के बन के जा रहे हैं। तो अब हम चलते हैं आपको कुछ और जानकारी की तरफ। देखिए यह भी कहा जा रहा है, साथ ही यह अवगत कराना कि आपके द्वारा जो प्रमा जो प्रपत्र में सूचना दी जाए वो केवल एंड्रॉयड फोन होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि किसी के पास एंड्रॉयड फोन नहीं है, कीपैड वाले बटनों वाले यानी कि फोन है, जैसा कि बहनों शब्द अपने शब्दों में आप समझ जाओ, यानी कीपैड फोन यानी बटनों वाले जो फोन है जो वो नहीं होने चाहिए। आपके पास एंड्रॉइड टच वाला फोन होना चाहिए। उसमें लिखा है कि जो है अन्य किसी कीपैड फोन में उसकी सूचना नहीं मांगी जा रही है। तो आगे देख लीजिए, आगे लिखा है अपने फोन का जो है I F S C लिखा है आई और एम ई आई वगैरह जो आपका नंबर है वो कैसे देखना है उसके बारे में देखिए। तो लिखा है अपने फोन का IEMI नंबर देखने से पहले अपने मोबाइल में केवल वही सिम रखें जो आप द्वारा जो है दिया जा रहा है, यानी आपकी जो सिम है जो आप नंबर यहां पर दे रहे हो, कालम भरकर के मोबाइल नंबर भी मांग रहा है ना, और मोबाइल सिम का जो है पीछे एक कोड पड़ा होता है, जब आप फोन खोल लोगी सिम भी निकाल लोगी तो सिम के पीछे आप देखना अट्ठारह से बीस अंकों का नंबर होगा, वो पांचवें कालम में भर करके मांगा जा रहा है। तो ऐसे में आप देख लीजिए, तो तभी आप लोग ये काम करना, तब उसके बाद में ही IEMI नंबर निकालना, यानी फोन में आपकी एक ही सिम होनी चाहिए। मैं बार बार दोहरा रहा हूं ताकि आपको दिक्कत ना हो, आप उल्टा पुल्टा ना कर बैठे। तो आगे देखिए लिखा है जो आंगनबाड़ी के पास मौजूद रहे जिससे वह काम करती हो, तो जो आपके पास फोन रहेगा उसी काम का, उसी मोबाइल का आपको IEMI नंबर देना है और उसी के लिए जानकारी मांगी जा रही है। अब आगे देखिए यहां पर IEMI नंबर को निकालने के लिए लिखा है कि अपने फोन का आई IEMI वगैरह नंबर जानने के लिए डायल करें। तो डायल आपको क्या करना है, स्टार डायल, स्टार लिखना है, ये देख लीजिए यहां पर लिखा भी है स्टार हैज जीरो सिक्स फिर हैज, ये देखिए दो ए, कितने हैं, दो दो चार एक पांच, पांच यहां पर आपको दिख रहे हैं। अब यही आपको लिखना है स्टार हैज जीरो छह और आपका हैज।
जब ये आप डायल करोगी, जैसे आप फोन नंबर मिलाते हो, बिल्कुल इजी है डायल करने के लिए, निकालने के कोई बहुत ज्यादा यहां पर रॉकेट साइंस नहीं है। कहने का मतलब है बहुत ही आसान है। जहां से आप फोन मिलाती हो, डायल वगैरह कीपैड वाला आता है सिस्टम, तो डायल जब आप करती हो तो वहां पर डायल करने की जगह पर आपको क्या लिखना है, अभी जब फोन मिलाती हो तो आपको एक दो तीन चार संख्याएं लिखनी होती है। अभी वहां पर स्टार भी बना होगा साइड में, हैश भी बना होगा एक साइड में, तो लिखना स्टार फिर हैश फिर जीरो फिर सिक्स फिर हैश। ये जब लिख करके आप ओके कर दोगी तो आपको आपका नंबर मिल जाएगा IEMI आपकी स्क्रीन पर दो नंबर टाइप के दिख जाएंगे, उन दोनों को आपको लिख करके अपना जो छठा वाला है जिसमें कह रहा है कि जो आंगनबाड़ी के मोबाइल रहता है उसमें IEMI नंबर, तो उसमें आपको ये दोनों भर देने हैं और दोनों वगैरह लाइन लाइन से आप देख लीजिए। तो साथ ही आपको बता दें आगे लिखा है, यदि किसी के पास किसी दूसरे केंद्र का चार्ज हो तो उस केंद्र के लिए दूसरे मोबाइल का डाटा देना होगा। तो कहने का मतलब बहुत से ऐसी बहनें हैं जिनके पास दो दो जो है केंद्रों का चार्ज होता, तो उनको दूसरे मोबाइल से जो है अपना डाटा इसी तरीके से निकाल करके उनका कहना है देना होगा। साथ ही देख लीजिए, यदि विभाग द्वारा दिया गया फोन सही है तो उसी फोन का डाटा देना है। अगर फोन खराब है और किसी दूसरे फोन में कार्य किया जा रहा है तो उस जो है अन्य फोन का डाटा आपको देना होगा। कहने का मतलब जहां जहां विभागीय फोन मिले हैं वहां वाले अपना उसी फोन का देंगे, और जहां जहां फोन ही नहीं मिले हैं तो वहां पर हो सकता है अभी आपको जानकारी ही ना मांगी जाए, तो अभी उन लोगों को कोई समस्या वाली कोई बात ही नहीं है। जब मांगा जाए तो आप लोग जानकारी पहले देख चुके हो, आप लोग पहले से ही तैयार रहोगे तो आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। फिलहाल के लिए अब आगे चलते हैं, आपको कुछ और बताना चाहेंगे, जैसे कि मानदेय की समस्याएं भी आ रही हैं, प्रोत्साहन की भी आ रही हैं। बहनें कहने की हमारे यहाँ फोन नहीं मिला है भैया, तो क्या हमें प्रोत्साहन नहीं मिलेगा? तो आपकी समस्या का समाधान इस वीडियो में हम आज कर देंगे। पहले ये देखिए, मेरे पास मैसेज आया है यूपी से और आज के अमर उजाला में उनका कहना है निकला है। आइए देखते हैं क्या निकला है। उनका कहना है आपके एपीएम का पदनाम लिखने वाली तीन डीपीओ को मुख्यालय से हटाने की तैयारी की जा रही है। दरअसल अमर उजाला में यह खबर छपी है। देखिए ये खबर बहुत पहले से इनके ऊपर आरोप, मैंने आरोप का नहीं कह सकते, ऐसा चल रहा है और इस चीज को लेकर के प्रयास किया जा रहा है, लेकिन होता कुछ नहीं है। अधिकारी इनके ऊपर कार्रवाई नहीं कर पा रहे। डीपीओ को हटाने के प्रस्ताव को मुख्यमंत्री कार्यालय ने मंजूरी बताया जा रहा है कि दी है, और यौन शोषण के आरोपी डीपीओ की भी जो है यहां पर मुख्यालय से छुट्टी वगैरह हो जाएगी। बताया यह भी जा रहा है कि दो दर्जन से अधिक बाबुओं के तबादले को भी हरी झंडी मिल जाएगी। अब देखते हैं ताबड़तोड़ कार्रवाई जो पेपरों में छप रही है ये हो पाएगी अन्यथा नहीं हो पाएगी। फिलहाल के लिए इंतजार रहेगा इसी खबर को लेकर के। साथ ही आगे चलते हैं, आपको दिखा दें, ये देखिए आपदा प्रबंधन विभाग की तरफ से पहले एक और जानकारी देख लीजिए, बिहार से है बहनों। हम कहते हैं आपसे कि पूरा वीडियो जरूर देखा करो, हम एक एक करके ही आपको खबरें दे पाएंगे। अभी आपको जो है हमने कहा ना प्रोत्साहन को लेकर के, मोबाइल फोन को लेकर के जानकारी है, इंतजार कर लीजिए। ये चौबीस सात दो हजार बीस का लेटर जारी है आपदा प्रबंधन विभाग का बिहार पटना में, और वहां पर आप लोगों को बता दें जितना आप सब बहनें तकलीफ झेल रही हो अन्य अन्य राज्यों में, आपसे कई गुना ज्यादा बिहार में और आसाम में बहनें हमारी तकलीफ झेल रही है, क्योंकि वहां पर एक तो कोरोना, ऊपर से यहां पर जो है बाढ़ का सिस्टम, ऊपर से जो है भारी बरसात वहां भी देखने को मिल रही है। अब जिला जो पदाधिकारी उनको लेटर गया है किशनगंज, अररिया, कटिहार, पूर्णिया और सुपौल, मधुबनी, सीतामढ़ी, दरभंगा, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, शिवहर, गोपालगंज, मुजफ्फरपुर शहर और सहरसा वगैरह है, मधेपुरा है, समस्तीपुर है, खगड़िया है। ये इतने जो आपके जनपद है यहां पर जो है रेनफॉल को लेकर के जानकारी, यानी कि भारी वर्षा की चेतावनी वहां पर दे दी गई। इसी के संबंध में मेरे पास ये आदेश आया है ताकि मैं आप लोगों को दिखा दूं, आप लोग जो है इससे थोड़ा सचेत रहना। फिलहाल के लिए बाढ़ हर जगह चल रही है, हमारा काम है आपको जानकारी देना। कुसुम यादव बहन है, उनका भी एक मैसेज आया, उन्होंने लिखा है आप हम लोगों की इतनी मदद करते हैं, और बहन ने अपनी फोटो भी भेजी, लिखा भी है कि आपके जैसा हम लोगों की कोई वगैरह भाई नहीं मिलेगा। तो ये बहुत बहुत धन्यवाद बहन को। साथ ही आपको बता दें अगला जो मैसेज है, और इसमें लिखा है हमारे मुरादाबाद शहर में कुछ आंगनबाड़ी वर्कर कोरोना संक्रमित जो है आई हैं, वह बहनें उन्नीस, उन्होंने लिखा कोविड नाइन्टीन शायद लिखना चाहती होंगी, कोशिश में ड्यूटी वगैरह कर रही थी, ऐसे बहन ने लिख दिया है। ये बहनें जो है नवाबपुरा से हैं, तो हो सकता है वहां पर बहनें संक्रमित हो गई हों। तो ऐसे हर जगह बहनें हमारी संक्रमित हो रही हैं, तो यही लिए हम आप लोगों से बता रहे हैं बहनों ना कि आप सब थोड़ा अपना ध्यान रखो, केयर करो, सुरक्षा उपकरण के बाद ही आप लोग ड्यूटी करो, और यदि नहीं मिल पा रही है तो आप विरोध करना भी सीख जाओ, क्योंकि हमें अपनी जान की परवाह है और उसका ख्याल भी रखना है। आगे देखिए मंजू यादव बहन है, क्योंकि हम संक्रमित हो जाएंगे तो सिर्फ हम ही नहीं जाएंगे, हमारा परिवार भी जो है यहां पर खतरे में आएगा ना, इस वजह से हम आपको समझा रहे हैं। आगे देखिए अगला मैसेज यहां पर है मंजू यादव बहन का। सुधांशु भैया, हम मंजू यादव गाजीपुर से हैं, जिनको मोबाइल नहीं मिला है उनको प्रोत्साहन राशि मिलेगी यानी कि नहीं मिलेगी, ये वो कह रही है बहन। क्या हम लोगों क्या हम लोग काम नहीं कर रहे हैं? तो बहन बिल्कुल आप सब काम करो, आपको प्रोत्साहन राशि मिलेगी, टेंशन वाली बात नहीं है। क्योंकि यदि देखा जाए तो आपको हमने पहले भी बताया है कि मेरठ जनपद में कुछ परियोजनाओं में वहां पर जो है प्रोत्साहन राशि जनवरी, फरवरी और मार्च में तीन महीनों में आई थी, ऐसा जानकारियों में आया था। और कुछ जगह बहनों ने भी कहा था कि भैया मेरी मेरी इतनी जो है प्रोत्साहन राशि आई, पूरी पंद्रह सौ नहीं आई थी क्योंकि उसमें शर्तें लगी हैं और तीन चार शर्तों के आधार पर था ना, कहीं किसी शर्त पर पांच सौ मिल रहे हैं, किसी शर्त पर दो सौ मिल रहे हैं, ऐसे करके था। तो इसका सिस्टम यह था कि आप लोगों को जो प्रोत्साहन राशि मिलेगी वो काम के आधार पर मिलेगी, लेकिन काम सिर्फ मोबाइल ही डिसाइड नहीं करेगा, काम वहां पर मोबाइल से देखा जा रहा है जहां पर मोबाइल मिले हैं। तो जहां मोबाइल मिले हैं वहां की बहनों के लिए काफी समस्या है, और जहां मोबाइल ही नहीं मिले हैं तो वहां पर प्रोत्साहन राशि आएगी। आपका काम जैसे ऑफलाइन हो रहा था उसको देखते हुए जो आपके वहां के अधिकारी जो है बना करके सब कुछ भेजेंगे। लेकिन अब देखना यह कि आपके वहां के अधिकारी क्या करते हैं, क्योंकि मेरठ में तो मोबाइल नहीं मिला है, फिर भी बहनों को जनवरी फरवरी मार्च में प्रोत्साहन राशि आई थी कुछ परियोजनाओं में। तो अभी देखना यही है, ध्यान देना है आगे क्या होता है। अधिकारी कह रहे हैं, सीडीपीओ कहीं कह रहे हैं, कहीं और अधिकारी कह रहे हैं कि दिवाली से पहले, यानी सॉरी दीपावली बता रहे, रक्षाबंधन से पहले जो है मानदेय आ जाएगा। उम्मीद है हमें भी कि आ जाए और अच्छा रहेगा यदि आ जाए, नहीं आएगा तो फिर देखा जाएगा, क्योंकि यदि अधिकारी कह रहे हैं तो एक बार इंतजार तो करना ही है। और वैसे भी हम लोग जो है कितना भी प्रयास करें, अधिकारी एक कान से सुनते हैं दूसरे से निकाल देते हैं। अब अगला देखिए मैसेज मंजू यादव बहन का है, उन्होंने भी यही लिखा था कि सुधांशु भैया हम मंजू यादव गाजीपुर से हैं और जिसको मोबाइल नहीं मिला है उसको प्रोत्साहन राशि नहीं मिलेगी, यही सब वो पूछना चाहती है। आगे देखिए ये मेरे पास मैसेज आया, भैया जी हम आंगनबाड़ी यहियागंज लखनऊ से हैं, आप मेरी समस्या को सुनकर आप हमें बताएं कि हम क्या करें। भैया मैं डायबिटीज और जो उनका कहना हाई ब्लड प्रेशर वगैरह की मरीज हूं, अतः हमारे जो है गाल ब्लेडर में जो है पथरी भी है, इस हालात में हम कोरोना की ड्यूटी कैसे करें। और उनका यही सब कुछ कहना है कि अपने अधिकारी को बता चुके हैं फिर भी वो लिस्ट में नाम देते हैं, यही सब उनकी समस्या है। तो देखिए बहन, साफ शब्दों में मना करिए, जब इतनी ही समस्याएं हैं तो आप काम ही मत करो, कितना क्या करेंगे, कितना करेंगे आप। जब कार्रवाई के लिए कहें तो आप लिख देना। तो अभी आपके पास जो भी है समस्या है, क्योंकि हम भाई हमें अपना ध्यान देना, अधिकारी नहीं उनको काम से मतलब है। आप विरोध करते तो वो ये समझ रहे होंगे कि आप जो है आपके पास समस्या नहीं, आप सिर्फ काम से बचने के लिए सब कर रही हो, तो इस वजह से उनको जो है भरोसा नहीं हो रहा है। लेकिन जब हकीकत आपके वहां कह दो आइए भैया देख लीजिए जैसा कुछ है, तो खुद ही उनको सोचना चाहिए। आगे देखिए राधा शर्मा बहन, उनका भी कहना है भाई हमारे डिस्ट्रिक्ट गाजियाबाद में मोबाइल फोन नहीं मिला है, ऐसे में हम कैसे काम करें, फिर हमको पंद्रह सौ इंसेंटिव कैसे मिलेगा भाई। हम देखिए ऐसे हमारी काफी बहनें हैं जिनकी समस्याएं यही बनी रहती है, तो पंद्रह सौ प्रोत्साहन को लेकर के बहन मैं बता चुका हूं, आपकी भी समस्या सॉल्व हो चुकी होगी। आगे देखिए अगला भी मैसेज है, भाई सुधांशु ये जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की प्रमोशन में इतनी इन्होंने जो है आयु सीमा रखी गई है ना, क्या यह सही है? जो आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों ने बीस वर्षों से काम बेचारी कर रही हैं, उन बहनों का तो भविष्य ही खराब होने वाला है ना। तो भाई सुधांशु इसके बारे में मैं विभाग से कुछ बात करो या सरकार को कुछ बात करो। तो यहां पर भाई इसके लिए काफी लेटर, काफी बार वीडियो भी बनाए गए, आवाज भी उठाई गई और कई लेटर भी दिखाए गए और लेटर का मैंने तोड़ भी आपको दिखाया कि दो हज़ार तेरह में आदेश भी आया था, उच्च न्यायालय में याचिका भी दायर थी जिसमें कहा गया था कि आंगनबाड़ी को निकाला नहीं जा सकता है। तो ये सारी चीजें थी, लेकिन फिर भी जो है कुछ नहीं हुआ। अधिकारी जबरन इस बार सब कर रहे हैं। तो इसके लिए जब तक आंगनबाड़ी बहनें कुछ नहीं करती हैं तब तक विरोध अच्छे तरीके से, तब तक मेरे जैसे यदि कोई आवाज भी उठाएंगे तब भी कुछ नहीं होगा। और ऐसे समय में आप देख रहे हो सरकारें भी हम लोगों की ऐसी हैं जो पहले भी वादे कर चुकी थी, अपने वादों को पूरा नहीं किया, इतना इतना जब जुमला बोल सकती तो कैसे हम इनसे उम्मीद करें कि आंगनबाड़ी बहनों की ये आवाज सुन लेंगे और इनको पेंशन दे देंगे। आगे आपको बता दीजिए, देख लीजिए भैया जी नमस्ते, मैं जो है विमला देवी, भैया जी राखी मेरी बेटी ने बनाई है तो बहुत ही अच्छी बनी, आप देख लीजिए ये उनकी तरफ से भेजी गई है। साथ ही आपको बता दें अगला जो मैसेज आया मेरे पास, इसमें लिखा है ये पोषाहार का वितरण हमारी बहन के द्वारा किया जा रहा है, जैसा कि तस्वीरों में भी आप देख सकते हो। तो यहां पर जो है आंगनबाड़ी बहन है, सीडीपीओ मैडम ने जो है मास्क वगैरह, उनका कहना है एक जो है दो मास्क वगैरह दे दिए हैं, तो अच्छी बात है दो दे दिए हैं। बाकी सैनिटाइजर बहन के वहां नहीं मिला, जिसका बहन को काफी जो है दुख है। आगे देख लीजिए अगला जो मैसेज है राधा बहन का, उनके वहां पोषाहार का वितरण किया जा रहा है, काफी दूर दूर पोषाहार के पैकेट रख दिए गए हैं और अपना लाभार्थी आकर के अपना उठा करके चले जाएंगे। अच्छा देखिए अगला जो मैसेज आ रहा है पद्मा बहन का है, उन्होंने अपनी तस्वीर भी भेजी है, साथ ही आपको बता दें उन्होंने लिख करके भी भेजा है। सुधांशु भैया नमस्ते, मुझे तीस साल नौकरी करते हुए हो गए हैं, मेरी उम्र जो है छाछठ वर्ष की है, सरकार से मुझे जो है यहाँ पर इतना मानदेय नहीं मिला है कि मैं अपने वृद्धावस्था के लिए पीछे जो है जमा कर लेती, अब वह जो है धक्के देकर के निकालने निकालने लगी है। तो यहां पर उनका कहना है तो भैया क्या हम लोगों को कोई भी जो है न्याय नहीं मिलेगा या फिर हम सभी जो है वृद्धाश्रम की तैयारी करें? तो ये बहन हमारी कह रही है। तो यहां पर देखिए कितनी समस्याएं हैं। अब सरकार ऐसी है जो सुन नहीं रही है और एक तरफ कहती है कि महिला सशक्तिकरण करते हैं, जबकि यही महिलाओं ने पूरी जिंदगी जो है गुजार दी है और यहां पर सरकार इनकी ओर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही है। अब आगे देखिए अगला भी मेरे पास मैसेज है राजस्थान से, उनका कहना है भैया आप आंगनबाड़ी वर्ग कार्यकर्ता, यहां पर लिखा है भैया आज आंगनबाड़ी कार्यकर्ता कृष्णा देवी का वीडियो देखा, उनको जो है चौंतीस वर्ष हो चुके हैं और लेकिन जो है सरकार ने क्या किया है उनके लिए जो है भाई ये तो सर जो है उनका कहना है सरासर जो है यहां पर शोषण किया जा रहा है हमारी बहनों के साथ। और कल भी हम जो है ऐसे ही जो है उनका कहना निकाले जाएंगे हम सब लोग, तो मुझे बहुत ज्यादा दुख होगा। यही बहनें अपने दुख को जो यहाँ पर जाया यानी कि बता रही हैं बहनें, तो वही आप देख लीजिए कितनी समस्याएं। आप लोगों से विनती रहती है कि वीडियो को शेयर जरूर किया करो। आगे मैसेज देखिए, सहारनपुर की सुपरवाइजर सुनीता सुनीता जो चौधरी है ना, उन वो भी कोरोना संक्रमित हो गई है। अब बताइए सुपरवाइजर संक्रमित हुई है, कितनी आंगनबाड़ी उनके पास गई होंगी, अब उनके घर में यहां पर खतरा बना होगा। अब देखिए इनके द्वारा चौबीस तारीख को आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं द्वारा अपने कार्यालय में एमपीआर वगैरह भी लिया गया है। अब देख लीजिए समस्या कितनी ज्यादा है। और सुनीता चौधरी प्रदीप चौधरी की पत्नी है, प्रदीप चौधरी सांसद के छोटे भाई हैं। अब देख लीजिए कहां कहां कोरोना कहां कहां पहुंच रहा है, तो आप लोगों को इसका अंदाजा लग रहा होगा। आगे देखिए मैसेज अगला आया है, यहां पर मीना देवी बहन है, उन्होंने भी अपने वहां की जो है टीकाकरण करते हुए तस्वीर मुझे भेजी है, जैसा कि आप देख सकते हो। अगला जो मैसेज लगा हुआ मेरे पास शिवप्यारी बहन है, उन्होंने यहां पर जो है लाभार्थियों को शायद घी का पैकेट होगा या फिर जो है यहां पर नहीं, घी का पैकेट नहीं है, पोषाहार बहन दे रही माधवगंज वगैरह से हैं, तो बहुत अच्छी बात है। आगे देखिए अगला मैसेज मेरे पास आरोही के नाम से बहन का है, उनका कहना है अब जेएमएच न्यूज चैनल पर किसी भी प्रकार की वीडियो नहीं आएगी। दरअसल उनका चैनल अकाउंट हैक हो गया, जिसके संबंध में ये बहन ने जानकारी भेजी और उन्होंने लिखा भी है बुरे काम का बुरा नतीजा, क्योंकि बहनों को बहन कहती है कि यहां पर जो है ये हमेशा फेक खबरें ही दिखाता था और इसीलिए आज इसके साथ ये हुआ है। तो फिलहाल के जो भी हो, हम लोगों को इसके बारे में नहीं सोचना है, आपको अपने चैनल पर ध्यान देना है कि हम हमें क्या देखना है, हमें सच्चाई देखनी है तो आप यहां रहिए और जो भी जिसको देखना है, जिसको भरोसा है वहां अपना वो देखें जाकर के। आगे देख लीजिए, आगे आपको दिखाना चाहेंगे हमारे पास अमित बख्शी भाई हैं, उन्होंने भी जानकारी सिद्धार्थनगर से भेजी है। उनका यहां पर कुछ कहना है, यहां पर बासठ वर्ष की जो बहनें हैं उनको रिटायर किया जा रहा है, उसके लिए सरकार से कुछ कहना चाहते हैं कि आंगनबाड़ी बहनों बहनें कहां जाएं, क्या करें, बासठ साल पर सेवा समाप्त कर दिया जा रहा है, पूरी जिंदगी दूसरों का कुपोषण मिटाती रही, बहनें चंद पैसे मिलते रहे और उसी से परिवार चलाती नहीं, और अब जब बिना किसी पेंशन के सेवा समाप्त की जाएगी तो कैसे उनकी रोटी चलेगी। या सरकार एकदम जो है निर्दयी हो चुकी है, संगठन भी हमारा जो है सरकार के आगे झुक जो है झुक गई है, और ऐसे में बहनों को कोर्ट में एक बार पुनः जाना चाहिए और पूछना चाहिए कि जिंदगी भर दूसरों के लिए अपनी जिंदगी वगैरह खपा दी, अब जब बिना किसी फंड और पेंशन के बासठ साल की सेवा हो गई है तो जीवन यापन कैसे करेंगे। जहां तक कुर्सी मेज मिलने की बात है, हर जिले में नहीं मिल रहे हैं। जहां तक मेरी जानकारी है, सिद्धार्थनगर जनपद में किसी भी ब्लॉक में आंगनबाड़ी केंद्र को कुर्सी मेज नहीं मिली है और कुर्सी मेज का जो है वितरण हुए करीब दस साल हो गए हैं। एक कुर्सी एक मेज मिले थे। आंगनबाड़ी केंद्र पर सिर्फ पोषाहार दिया जा रहा है और बहुत साल बीत गए हैं। आंगनबाड़ी केंद्र पर बच्चों के लिए ना तो खिलौने आए हैं, ना ही चाक वगैरह, ना ही स्लेट वगैरह, ये उनका कहना है। और यहां पर देखिए कुर्सी को छोड़िए, बच्चों के बैठने के लिए चटाई तक नहीं मिली है। आंगनबाड़ी केंद्र पर टीकाकरण होता है, टीकाकरण के दिन आशा एनएम सुपरवाइजर आंगनबाड़ी कार्यकर्ती सहित कई लोग भी उपस्थित रहती हैं, लेकिन उनके बैठने के लिए व्यवस्था विभाग ने कोई व्यवस्था तक नहीं कराई है। सारा व्यवस्था आंगनबाड़ी के जिम्मे है। पचपन सौ रुपए मानदेय में बहनें घर की रोटी भी चलाएं और आंगनबाड़ी केंद्रों की छोटी मोटी आवश्यकता भी पूरी करें। उसके बाद भी इन्हें इनके जो है इसके जो है बदले सरकार क्या दे रही है, बिना किसी फंड के पेंशन से निकाल करके बाहर कर रही है। तो ये काफी चिंता का विषय है, इसीलिए तो मैं आपको सभी को समझाता हूं कि आप सब जागो, इसी तरह जागो और अपनी आवाज को उठाओ। आगे देखिए हमारे पास सुनंदा तिवारी बहन है, उन्होंने भी अपनी तस्वीर भेजी है, पोषाहार वितरण उनके द्वारा भी किया जा रहा है। साथ ही आपको बता दें अगला जो मैसेज है मेरे पास ये लगा हुआ है, इसमें लिखा है सही है भैया जी, और जो, जो जैसा होता है ना जो उसके कर्मों का फल भी उसको मिलता है, ऐसे हमारी बहन ने लिखा है। और यहाँ पर बहन है हमारी एमपी से है नीलम बहन, तो बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ ही आप देख लीजिए अगला भी मैसेज उनका आया है, हमारी एक बहन है, उन्होंने अपने पोषाहार वितरण की तस्वीर भेजी है। अब देखिए घर घर पोषाहार की गठरी बहनें ले जा रही हैं, घर घर बांट रही हैं, कितनी तकलीफें उठा रही हैं। सवितेश बहन है, उन्होंने भी अपने पोषाहार की तस्वीर मुझे भेजी है, आप देख सकते हो। आगे चलते हैं आपको बता दें एक और मेरे पास ये मैसेज आया है, बहन ने अपना नाम नहीं भेजा है, उन्होंने अपनी तस्वीर पोषाहार वितरण की भेजी है। अब आगे देखिए अगला एक मैसेज है यहाँ पर रायबरेली से आशा तिवारी बहन, उनका भी मैसेज है, पोषाहार का वितरण उनके वहां पर भी हो रहा है। अब आगे आपको दिखा दें, ये देखिए अगला भी मैसेज मेरे पास आया है, यहाँ पर तस्वीर आई है लेकिन उनका नाम नहीं आया, बहन जो है पोषाहार का वितरण अपने केंद्र पर कर रही है। साथ ही आपको हम दिखाना चाहेंगे जितनी भी तस्वीरें थी आपको दिखा दिया, आज सुबह का वीडियो हो गया, पसंद आया तो लाइक करिए। जानकारी जो स्टार्टिंग में है बहुत ही ज़्यादा अहम है, IEMI नंबर जो है वो आपको निकालना है और उसके लिए मैंने बता दिया स्टार हैज जीरो छः सात था और हैज था, ऐसे ही था स्टार्टिंग में, फिर देख लेना एक बार, तो वही आप लोगों को ध्यान रखना है। धन्यवाद।